से जुड़ी जो आर्थिक गोशनाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सबके जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में देश वाश्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं, जो इमानदारी से टेक्ष देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्तमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकता हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरव और सपस्ट नियम कानूं उत्तम इंफार्ट्रक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्स इच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीज परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिस्ट्राइब